स्वागत है अते जिमें ही असी विकेंड दी शुरुवात कार दे हाँ असी जो कुझ कीता सी उसनु वापस देखन दा वदिया समा है असी एक एकल्ली वस्तु दे बहुत ही सिम्पल ओसीलेशन नाल शुरु कीता फिर असी कपल ड्वस्तुआं दे ओसीलेशना दा विश्लेशन कीता उदारन लई कई बिट नू इक अठे जोड़या गया अते असी उसीलेशन दे कपल मोड विच दिल्चस्पी रख दे सी दूजे शब्दां विच सारे इक अठे पार्टिकल दे उसीलेशन दा पैटरन की है अते फिर असी इस तो अग्गे जाके एक कंटिनियोस बनाऊन लई सारे पार्टिकल नू इक दूजे दे नेडे ले आए अते इसने सान नू एक वेव इकवेशन दित्ता अते वेव इकवेशन तो असी वेव इकवेशन दूआरा वर्नन कीते ट्रांसफर उसीलेशन नू देख्या असी लोंगिट्यूडिनल वेवस नू भी देख्या जिनानू वेव इकवेशन दूआरा वी दर्साया गया है लोंगिट्यूडिनल वेवस दी परमुख उदारन साउंड वेवस हन इसले असी साउंड दी स्पीड लई, एक फार्मूला ड्राइव कीता आसी एवी देख्या के फार्मूला के में बदलदा है जेकर आसी इक ठोस विच प्रोपेगेट करन वाली साउंड दा, वर्नन कर रहे हुंदे अते की हुंदा है जदों आम तौरते अते खास तौरते, साउंड एक मीडियम त फिरीकुएंसी दे, दो साइन वेवस नू जोड़े आसी, इसलेही मान लव के इस दी फिरीकुएंसी न्यू है, न्यू वन अते इस दी फिरीकुएंसी, न्यू दो है अते ओना विच अंतर असल विच बहुत छोटा है न्यू दो माइनस न्यू वन, तुसी इसनू बहुत मान सकदे हो इसनू डेल्टा म्यू मननो जदों असी ओना नू इकठे जोड़ दे हाँ ता सानू बिटस दे पैटरन वर्गा कुछ मिलदा है हुण सवाल ए है कि जेकर मैननू ए आब जैकट सन्यूकत वेव फारम दिता गया है ता कि मैं एहना वक्ख वक्ख कंपोनेंटस नू प्रापत कार सकदा हा इस लई ये हो है जो असी आज करन जा रहे हां आते इस तरह दे विशलेशन लई इस टूल दी लोड हुंदी है जिसनू फोरियर सिरीज केहा जान्दा है मैं कहांगा कि कोई फंक्शन पीरियोडिक हुंदा है जेकर मन्नी ए एफ फैकस बराबर है एफ फैकस पलस अलफा पीरियोडिक फंक्शना दियां बहुत सदारन उदाहरना बेशक हाने साइन एकस को सैकस उदारन ले मैं एक पीरियोडिक फंक्शन बना सकदा हां जो इस तरह दिखाई दिन्दा है ए वी एक periodic function है फिर सवाल उही है हुण की मैं विशलेशन कर सकदा हां अते पता लगा सकदा हां कि इस periodic function नूँ बनाऊन विच sine अते cosine दे कहड़े component लगगे हां इत्थे central आइडिया ए है कि जेकर मेरे call कोई periodic function f fax है इसनू sine अते cosine function आ दे आदार द्वारा दर्साया जा सकदा है इसलेई मैं इसनू इस तरह लिख सकदा हां क्योंकि variance principle विच एक बहुत वड़ी संख्या हो सकदी है इसलेई तुसी विखोगे कि right hand side जो ए समेशन है ए समूदली वेरिंग function आ दी वड़ी संख्या ते समेशन नू दर्साउंदा है इसलेई जिस्ता मतलब है कि सानू left hand side दी लोड है जो के ओनादा prefix है जो smoothly wearing well behaved function नू बीर करदा है साड़े कोल अजे वी discontinuity हो सकदी है जो nature विच finite है उदारन लेई जेकर मेरे कोल इस किसमदा कोई function होंदा ता मान लओ कि x बराबर x 0 है मेरे कोल function f x विच finite discontinuity है अपने आप विच कोई प्रोब्लम नहीं है इस Fourier series द्वारा त्यान रख्या जा सकदा है मैंनू Fourier series नू एक compact notation विच लिखन देओ f x a 0 by 2 पलस है मेरे कोल एक in a finite summation है अते जो 0 तो infinity तक जा रहा है इसलिए मैं summation notation नू शामल करन वाले compact notation विच expression जा Fourier series नू हेठा लिख्या है इसलिए अग्यात संख्यामा असल विच e n अते b n हान एसलिए हो quantities हान जेनादा सानू इस four year series दी वर्तों करन ली पता लगाऊन दी लोड है ता आम तो और ते जेकर तो हड़ा function f इस अर्थ विच लोडीन दी मात्रा विच समूध है कि इस विच finite discontinuity दी केवल finite संख्या है अजेहियां सारियां स्थितियां विच right hand side दा summation converge करन ले जाने आ जान्दा है इसलिए मैं तो हानू असल विच सबूत दिखाए बिना ए दसन जा रहा हां कि ए इस तरीके नाल लिख्या गया है कि असी function f x नू बनाऊन विच शामिल discrete frequency दी पचान कर सकदे हां इसलिए 4-year series दा एक होर representation है अते ए पता लगाऊन विच ज्यादा यतन नहीं लगदा कि cn square a n square पलस bn square दे बराबर है अते av थीटा n दा टाइम bn by en दे बराबर है अते 4-year series दा एक होर संभावित representation e power in x दे रूप विच है इसलिए मेरे call मौजूद प्रोब्लम दे अदार टे 4-year series नू दर्साउन दे तिन वक वक तरीके हन कई वार एहना विचों इक नू हैंडल करना दूजे नालों वदे रे असान हुंदा है दोहां cases विच जिसनू वी तुसी अपने नाल काम करन लई चुन दे हो तुसी अग्यात संख्यावादा पता करन तो बाच नहीं सकदे इसलिए आओ पहला एह 0 दा पता करिए अते ए करन लई मैंनू बस फंक्षन नू पीरियोडिसिटी दी रेंज विच इंटीगरेट करन दी लोड है इसलिए ये थे मैं एह मन्दा हां के मेरे फंक्षन एफ फैकस दी पीरियोडिसिटी है दो पाई कोस न एकस अते साइन एकस इंटीगरल दो में 0 होनगे क्योंके उदारन लें इंटीजर दी किसे भी वैलियू लें साइन दो एन पाई भी 0 है इसलिए ये इंटीगरल 0 है इसलिए सपश्चट तौरते कोस एन एकस इंटीगरेटिड ओवर दो पाई यू 0 ता एन दिया सारियां वैलियू लेई एह चला जावेगा अते तुसी ये साइन एकस लेई उही अब ब्यास कर सकदे हो इसलिए किसे वी इंटीजर वैलियू एन लेई जो 0 होवेगी साइन एकस नू 0 अते दो पाई दे विच इंटीगरेट करो इसलिए मैं हेठा दिता नतीजा प्रापत करन जा रहा हां इसलिए होन मैं इस नतीजे नू थोड़ा होर इंस्ट्रक्टिव बनाऊन लेई फंक्षन एफ फैकस दे टर्मस विच ए 0 दी वैलियू पता कीती है इथे दो नाल डिवाइड करना अते इथे दो नाल डिवाइड करना वदेरे सुविदा जनक है अते तुसी विखोगे के पहली तरम जो ए 0 बाए दो है सिरीजदियां बाकी सारियां टर्मस नालो बहुत वखरा है बाकी सारे टर्मस विच कोस जां साइन फंक्षन उसीलेटरी फंक्षन शामिल हुंदेहन जदों के ए एक असल विच एक कोन स्टेंट है इसलेई इसनों अक्सर डीसी लेवल केहा जानदा है जां एक कोन स्टेंट है जो तोहानू दसता है के तुसी किते हो अते ए उसीलेटरी फंक्षन इस दे द्वाले उसीलेट करदा है इत्थे इत्थे लेफट हैंड साइड बस फंक्षन एफ फैक्स दा एवरेज है आओ हुन असी होर दो अग्यात संख्यावानू लब्बिये जो एक की एन अते बी एन हान ता जो मैं कीता है ओहे है कि सारे एक्वेशन नू को सैम मैक्स नाल गुना कीता है अते जीरो तो दो पाई ते इंटीगरेट कीता है इसलिए जीरो बाई दो नू बाहर ले आ जा सकदा है जो कि इस टरम है इसनू इंटीगरल तो बाहर ले आ जा सकदा है अते इंटीगरल जीरो तो दो पाई को सैम मैक्स डी एकस तो हानू जीरो देवेगा ए ओ चीज है जो असी हुने विखी है इसलिए ए टरम 0 ते जावेगा N अते M इंटी जरहन सानू इसनू त्यान विच रखना चाहिदा है ता आओ देखिये की की हुन्दा है जेकर N M दे बराबर है इसलेई उसकेस विच एह पूरा फंक्षन को स्क्वेर N X D X बन जावेगा जिस दा 0 अते 2 पाई विच मुलांकन कीता जान्दा है अते इस इंटी गरलनू करना बहुत आसान है इसलेई साढ़े कोल जवाब दे तौरते सिर्फ पाई ही बचया है इसलेई मैंनू इत्थे जवाब लिखन देओ ता जवाब पाई है जेकर M बराबर N है ता जेकर M बराबर N नहीं है तुसी कोसे इनटू कोस भी फार्मूले दी वर्तों कर सकदे हो ता नतीजा कोसे पलस B अते कोसे माईनस B दे रूप विच होवेगा इसलेई ये इंटीग्रल जदो M अते N बराबर नहीं हान हुण तुसी इस फंक्षन नू बहुत आसानी नाल इंटीग्रेट कर सकदे हो ए सिरफ कोस फंक्षन है इसलेई नतीजा एक साइन फंक्षन होवेगा ए पूरा फंक्षन N अते M दे वैलियू दी परवाह कीते बिना जदो तक A इंटीजर हान तो हानू 0 देवेगा जेकर N M दे बराबर नहीं है ता A 0 होवेगा A V 0 होवेगा इसलेई हुण मैं दुबारा इस इंटीगरल दे नतीजेग्रेट नू 0 दे बराबर लिक सकदा हान जेकर M बराबर N नहीं है अते इसे तरह मैं तो हानू ए जानन ली बेंती करदा हा की की हुंदा है जेकर तुसी 0 तो 2 पाई दे विचकार D sin N X sin M X integral नू इंटीगरेट करदे हो अते A V πाई दे बराबर है जेकर M N दे बराबर है अते A 0 दे वी बराबर है जेकर M N दे बराबर नहीं है ता मान लओ कीता जान्दा है इसलिए अजेहे के स्विच पावे M अते N कुछ भी होन जदो ता को हो इंटीजर हन नतीजा हमेशा 0 हुंदा है उदारन लई इथे इंटीगरल ता ही बचेगा जेकर M अते N बराबर हन अते A sin अते कोस इंटीगरल दा कमबीनेशन N अते M दी किसे भी वैलियू नहीं बचेगा इसलिए ए हमेशा 0 दे बराबर होवेगा पर एह एक बचेगा जेकर M N दे बराबर है जिस के स्विच मैनू B N दा पता लगाउन लई इक बहुत ही समान अब्यास करन दी लोड होवेगी इसलिए मैनू बस इस पहले रिलेशन ते वापस जान दी लोड है जो असी 4-year सिरीज ले लिख्या सी सब जगा साइन M X दे नाल मल्टीपल आई करो अते 0 तो 2 पाई ते इंटीग्रेट करो मैं इत्थे सारे रिलेशन एक अठे कीते हन इसलिए इस दे नाल इंटीग्रल ओवर एफ एकस दे टर्मस विच असी सारे कोएफिशेंट नू जान दे हा जो हन M B M अते A 0 इसलिए जिमे मैं कहा A 0 जा A 0 बाई दो तो हनू फंक्षन दी एवरेज दिन्दा है अते A होर कोएफिशेंट तो हनू दस्ता है कि दित्ते गए फंक्षन दे निर्मान विच केडियां फिरिक्वेंसी शामिल हन सिरफ तो हनू एक तस्वीरी उदारन देन लई मेरे कोल इथे फंक्षन है जो मैं हुने ही पलोट कीता है अते तुसी फंक्षन दी दिखतो सपश्च्ट तौरते देख सकदे हो जेकर मैं इसनू ओरिजिन मन्दा हा ता इथे एप वाइन्ट ओरिजिन है ता सपश्च्ट तौरते फंक्षन एकस बराबर वाई बराबर जीरो दे द्वाले उसी लेट कर रहा है इसलेई इसता मतलब है कि फंक्षन दी एवरेज जीरो है अते ओसी लेटरी कंपोनेंट जेकर एक प्यूर साइन करव है ता साड़ा विशलेशन सानू दसेगा कि इस दी सिरफ एक टरम बी एम बचेगी अते बाकी सब कुछ जीरो होवेगा अते को साइन इंटीगरल विचों कोई भी नहीं बचेगा इसलेई सारे एम एम दियां सारियां वैलियू लई जीरो होणगे अते बी एम मेक नू छड के सारे जीरो होणगे अते ए जीरो जीरो दे बराबर है इसलेई एक सदारन अब्यास है ए बहुत सहज है तुसी इसनू करन दी कोशिश कर सकदे हो अते दूजे शब्दां विच इसनू हो रस्मी तौरते करन ली तोहाननू ए मान लेना चाहिदा है कि तोहाड़ा f x sin x है इस दा नतीजा ए होवेगा कि सारे m0, mb1 दे सारे value लई इक होनगे पर एक तो bm दे बाकी सारे value लई 0 दे बराबर होनगे a0 वी बेशक 0 दे बराबर होवेगा इसलई a0 function दी average दे level नाल संबंदित है अते इसनू देख के तुसी आसानी नाल कह सकदे हो कि function दा average 0 है असी जान दे हा कि जेकर मेरे call f x से f x दा एक periodic function है ता मैं एस समझन ले की की हो रहा है मैं इसनू हेठा लिखे तरीके नाल लिख सकदा है आओ एक सदारन उदारन लिए इस function नू एक even function केहा जावेगा क्योंकि transformation दे अदीन x goes to minus x f x बराबर है f minus x इसलई तुसी x बराबर minus x नू पुट कर दे हो function नहीं बदलदा अते असल विच तुसी function नू पलाट भी कर सकदे हो इसलई ये इस तरह दिखाई देवेगा इसलई ये x विच एक quadratic function है इस तरह equation दे left hand side जो मैं हेठा लिख्या है मेरे कोल x square होवेगा अते f x दा अद्दा होवेगा एह बेशक x square पलस f minus x है इस choice लई x square खुद x square होवेगा अते दुबारा एक बटा दो f x है x square minus f minus x जो है x square इसलई सपश्चट तो और ते दूजी तरम 0 ते जावेगी अते पहली तरम तो हानू खुद x square देवेगी जो है उस point दी पचान करो जो मैं 10 दी कोशिश कर रहा हा कि तुसी किसे भी function f x नू उस रूप विच लिख सकदे हो जो मैं इत्थे लिख्या है इसलई इत्थे एक पाग है पहला पाग जो ता बचेगा जेकर एक कीवन function है अते फिर एक दूजा पाग है जो ता बचेगा जेकर एक और्ड function है ता एक f x बराबर x cube है एक और्ड function है transformation दे अदीन जो है x गोस टू माइनस एकस f माइनस एकस गोस टू माइनस एकस एकस सक्वेर फंक्शन इस line दे द्वाले symmetric है जो x बराबर 0 line है जदों के एक anti-symmetric दी किसम है sine function odd function हन sin x x बराबर 0 दे द्वाले odd function है अते एसे तरह कोस फंक्शन कोस एकस एक इवन फंक्शन है कोस एकस फंक्शन दी x square x power 4 x power 6 आदिदे रूप विच expansion है जिते एe sine function दी x x cube x power 5 आदिदी टर्मस विच expansion है अते इस तरह एक एकस लई ए आम नतीजा है जो मैं लिख्या है एक कहनदा है कि किसे भी फंक्शन नूँ एक कीवन फंक्शन अते एक और्ड फंक्शन दे रूप विच लिख्या जा सकदा है अते सपश्चट तौरते साड़ी फोरियर सिरीज उस फोरम विच है इसलिए जेकर मेरा fx एक कीवन फंक्शन है तांक एवल योगदान कोसाई नादार तो आवेगा जिस्ता मतलब है कि सारे एन एम नान जीरो होनगे अते सारे भी एम जीरो होने चाही देहन इसलिए ये उस दा संखेप है जो असी फंक्शन दी सिमेटरी बारे सिख्या है इसलिए जेकर तो हड़ा fx पीरियोडिक फंक्शन इक कीवन फंक्शन है ता सारा योगदान एकस्पैंशन दे केवल इवन पाग तो आवेगा जो की कोसाईन पाग है इसलिए सारे एम नान जीरो होनगे अते सारे भी एम जीरो होनगे इसलिए जेकर तुसी जान दे हो कि तोहाड़ा फंक्शन असल विचे कीवन फंक्शन है ता तोहानू बी एम दे वैलियू दी गणना वी नहीं करनी पवेगी अते इसे तरह जेकर तुसी जान दे हो कि तोहाड़ा फंक्शन और्ड फंक्शन है ता सारे M दे सारे value लई M0 हन अते तो हानू सिरफ B M दे मुल्ला दी गन्ना करन दी लोड है पर आम तौर ते जे कर तो हड़े F फैकस दी कोई विशेश समिटटरी नहीं है बेशक इस दो हाँ दा योगदान होवेगा इस सारी समझ दे नाल हून आओ इक नान ट्रिवियल प्रोब्लम करिए इसलिए प्रोब्लम ए है कि मेरे कोल ए periodic function है जो मैं तो हड़े लेई इत्थे बनाया है विशलेश नातमक तोर ते इसनू इस तरह दरसाया जान्दा है सपश्ट तोर ते function periodic है जिमें कि तुसी देख सकदे हो इसलिए तुसी basic periodicity नू जीरो तो 2πाई जा माइनस पाई तो पलस पाई तक ले सकदे हो इसलिए एक चीज जो तुसी विखोगे होए है कि function y बराबर 0 दे द्वाले उसीलेट करदा है जिस दा मतलब है कि function दा average level 0 है इसलिए कोई भी गणना कीते बिना मैं कह सकदा हां कि DC level जा steady state level 0 है इसलिए जीरो तो हाँ नू 0 दे रूप विच प्रापत होना चाहिदा है जो एक चीज है माइनस पाई तो पलस पाई दे विचकार दे फिगर दे हिससे नू देखो इसलिए तुसी देखोगे के record function है असी हुने कुछ समा पहला ये चर्चा कीती सी के जेकर साधे को ल record function है अते जेकर तुसी record function दा four-year visualization करन जा रहे होता बचे होए टरम होनगे केवल bm अते m दे सारे value लई b अते सारे n 0 होनगे दूजे शब्दां विच सारियां को sine series 0 होनियां चाही दिया हन इसलिए सिरफ sine series है जो बचेगी इसलिए पहला इस 0 दी गणना कर दे हां standard formula जो असी हुने drive कीता है इथे पहला ही दिता गया है अते होन जेकर मैं इसनू 0 अते 2 पाई एक पूरे पीरियार दे दौरान कर दा हां मैंनू integral नू दो हिस्स्यां विच वंडन दी लोड है क्योंकि मेरा function 0 अते पाई विच वखरे तौरते परिपाशित हुन्दा है अते पाई अते 2 पाई दे विच वखरे तौरते परिपाशित हुन्दा है ठीक है तुसी इसनू इथे देख सकदे हो इसले ही मैं इसनू इक बाई 2 पाई integral 0 तो पाई fx dx पलस पाई तो 2 पाई fx dx वजों दुबारा लिख सकदा हां इसले यह ओ चीज है जिस दी असी फंक्षन नू वेखन दे अदारते उमीद कीती सी आओ हुन 0 तो इलावा m दे value लई em दी गणना करिए इसले em दा दुबारा पता करन लई असी 0 अते पाई दे विचकार integral नू सपलिट करन दी उही तकनीक कर दे हां इस integral नू करना असान है दोनों integral तोहान नू एक साइन फंक्षन देंगे अते 0 ते πाई ते अते 2 पाई ते इस integral दी हर लिमिट ते साइन फंक्षन 0 है इसले ही जवाब होवेगा h by πाई multiple i 0 इसले ही जवाब 0 है इसले ही नतीजा ए निकलदा है कि m 0 दे बराबर है m दी किसे भी integer value दे लई ए हो चीज है जिस्दा असी इस ताथ दे अदार ते अनुमान लगाया है कि ए फंक्षन एक और फंक्षन है हूना अन्तविच आओ भी m दी गरना करिये ता मैनू जल्दी गरना करन देओ तांकि एक बाई पाई अते एहना फंक्षनानू इंटीग्रेट करना असान है क्योंकि दो में कोस फंक्षन हान इसलिए आओ इसनू जल्दी कर दे हां इसलिए h बाई पाई होवेगा इसलिए मैनू प्रापत होवेगा माइनस कोस m x बाई m जो 0 अते पाई दे विचकार है पाई माइनस माइनस कोस m मैकस ओवर m पाई अते जे कर तुसी लिमिट स्पुट कर दे हो तां एह मैनू देवेगा तां एस सानू दस्ता है कि b m m दी even value लई 0 दे बराबर है b m m दी odd value लई 4 h by m π दे बराबर खोवेगा इस लई ए फोरियर सिरीज एकस्पैंशन सी जो असी शुरू विच लिखी सी अते हुन असी जान दे हां कि a 0 a 0 इसलई ए टरम मौजूद नहीं होवेगी अते जो असी हुने कीता उस तो असी ए भी जान दे हां कि b m ता ही बचेगा जे कर m में कौड इंटीजर है इसलई पहली बची टरम n बराबर 1 होवेगी ता ए साइन एन 1 है इसलई ए साइन एकस है अगली तरम साइन 2 एकस होवेगी पर असी के हा कि even n b m 0 दी वैलियू ता ओर तरम मौजूद नहीं होवेगी अगली बची तरम होवेगी साइन 3 एकस अते बेशक के थे ए डिवाइड बाई 3 होवेगा क्योंकि ए है n पलस साइन 5 एकस डिवाइड बाई पांजाद ए सिरीज जो असी प्रापत कीती है इस फंक्षन नू दरसाउंदी है जो असी इत्थे बनाई है तुसी देख सकदे हो कि असी की प्रापत कीता है साढ़े कोल ए फंक्षन है जिस विच पाई 0 अते इस तरह दे कई स्थाना दे फाईनाइड डिसकंटीन्यूटी हान होनो सब एक साइन फंक्षन दे टर्मस विच एक इन फाईनाइड सिरीज दे रूप विच दरसाया गया है ए हो है जो तुसी प्रापत कारदे हो जदो तुसी किसे भी पीरियोडिक फंक्षन दा फोरियर अनेलसिस कर दे हो